पहले के अध्यायों में आप देख चुके हैं कि ब्रिटिश शासन के कारण यहां के राजाओं और नबाबों, किसानों और आदिवासियों पर किस किस तरह के प्रभाव पड़े थे। इस अध्याय में हम यह समझने का प्रयास करेंगे कि इन चीजों से विद्यार्थियों के जीवन को समझना इसलिए जरूरी है कि भारत में अंग्रेज केवल भूख शेत्र पर विजय और आयब पर नियंत्रन ही नहीं चाहते थे। उन्हें लगता था कि उनका एक सांस्कृितिक मिशन भी है। वे मानते थे कि उन्हें देशी समाज को सभ्भे बनाना है और उनके रिती रिवाजों और मुल्य मान्यताओं को बदलना है। इसके लिए कौन से बदलाओ लाए जाने थे? भारतियों को शिक्षित, सभ्भे और अंग्रेजों की सोच के मुताविक अच्छी प्रजा बनाने के लिए कौन से कदम उठाए जाने थे? अंग्रेजों के पास भी इन सवालों के कोई बने बनाए जवाब नहीं थे। इन सवालों पर कई दशक तक बहस चलती रही। एक बॉक्स यहाँ पर और इसमें एक शब्द दिया हुआ है, उसका अर्थ बताया गया है, शब्द है भाषा विद, यानि एक ऐसा व्यक्ति जो कई भाषाओं का जानकार और विद्यार्थी होता है। अब सुनते हैं पार्थ। अंग्रेज शिक्षा को किस तरह देखते थे? आईए, सबसे पहले इस बात पर ध्यान दें कि शिक्षा के एक शेत्र में अंग्रेज क्या सोच रहे थे और शिक्षा के जो विचार हमें आज सहज सामान्य दिखाई देते हैं, वे पिछले 200 सालों में किस तरह विकसित हुए इस परताल के दोरान हम इस बात पर भी विचार करेंगे कि भारतियों ने ब्रिटिश विचारों पर कैसी प्रतिक्रिया दी और इस बारे में अंग्रेजों के विचार किस तरह विकसित हुए कि भारतियों को कैसे पढ़ाया जाएगा? प्राच्यवाद की परंपरा सन 1783 में विलियम जोन्स नाम के एक सज्जन कलकत्ता आये उन्हें इस्ट इंडिया कंपनी द्वारा स्थापित किये गए सुप्रीम कोर्ट में जूनियर जज्ज के पद पर तैनात किया गया था कानून का माहिर होने के साथ साथ जोन्स एक भार्षा विद भी थे उन्होंने ऑक्सफर्ड में ग्रीक और लेटिन का अध्यायन किया था वे फ्रेंच और अंग्रेजी जानते थे और अपने एक दोस्त से अरबी सीखने के अलावा फार्सी भी सीख चुके थे इसी प्रिष्ट 81 पर एक चित्र और इस चित्र में बिलियम जोन्स को दिखाया गया है जो फार्सी भार्षा सीख रहे हैं प्रिष्ट संख्या 82 आईए अब सुनते हैं पाठ कलकत्ता में आने के बाद वे रोजाना घंटों संस्कृत विद्वानों के साथ बैट कर उनसे संस्कृत की बारी कियां उसकी व्याकरण और संस्कृत काब्यों का अध्यायन करने लगे थे कुछ ही समय में उन्होंने कानून, दर्शन, धर्म, राजनीत, नैतिक्ता, अंकगणित, चिकित्सा विज्ञान और अन्य विज्ञानों की प्राचीन भारतिये पुस्तकों का अध्यायन शुरू कर दिया इसी प्रिष्ट पर एक चित्र है और ये चित्र है हेंडरी टॉमस कॉलब्रुक का, वह संस्कृत तथा हिंदुत्वों के प्राचीन धार्मिक ग्रंथों के विद्वान थे आईए अब सुनते हैं पार्ट जोन्स ने पाया कि उस समय कलकत्ता में तैनात बहुत सारे अंग्रेज अपसर भी उनकी जैसी दिल्चस्पियां रखते थे हैंडरी टॉमस कॉलब्रुक और नथैनियल हॉलहेड भी भारतिय भाषाएं सीख कर संस्कृत वा फारसी रचनाओं का अंग्रेजी में अनुवाद कर रहे थे और प्राचीन भारतिय विरासत को समझने के प्रयास में लगे हुए थे इन लोगों के साथ मिलकर जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी आफ बंगाल का गठन किया और एशियाटिक रिसर्च नामक श्रोध पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया जोन्स और कॉलब्रुक भारत के प्रती एक खास तरह का रवया रखते थे वे भारत और पश्चिम दोनों की प्राचीन संस्कृतियों के प्रती गहरा आदर भाव रखते थे उनका मानना था कि भारती सभ्यता प्राचीन काल में अपने वैभो के शिखर पर थी परन्तु बाद में उसका पतन होता चला गया उनकी राय में भारत को समझने के लिए प्राचीन काल में लिखे गए यहां के पवित्र और कानूनी ग्रंथों को खोजना वह समझना बहुत जरूरी था उनका मानना था कि हिंदूओं और मुसल्मानों के असली विचारों वा कानूनों को इन ही रचनाओं के जरिये समझा जा सकता है और इन रचनाओं के पुनह अध्यायन से ही भारत के भावी विकास का आधार पैदा हो सकता है इस तरह जोन्स और कोलब्रुक दोनों ही प्राचीन ग्रंथों को ढूणने उनकी व्याख्या करने अनुवाद करने और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक अपने नतीजे पहुँचाने में जुट गए उन्हें विश्वास था कि यह परियोजना न केवल अंग्रेजों को भारतिय संस्कृती से सीखने में मदद देगी बलकि भारतियों को भी अपनी विरासत को दोबारा अपनाने और अतीत के लुप्त वैभाव को समझने में मदद देगी इस प्रक्रिया में अंग्रेज भारतिय संस्कृती के अभिभावक और मालिक दोनों की भूमिकाएं निभा रहे थे इन प्रयासों और विचारों से प्रभावित होकर कंपनी के बहुत सारे अधिकारियों ने दलील दी कि अंग्रेजों को पष्चिमी ग्यान की बजाए भारतिय ग्यान को ही प्रोसाहन देना चाहिए वे चाते थे कि प्राचीन भारतिये ग्रंथों के अध्यायन को प्रोसाहित करने और संस्कृत वा फारसी साहित्ते वा काब्बे पढ़ने के लिए संस्थानों के स्थापना की जाए इन अधिकारियों का ये भी मानना था कि हिंदूओं और मुसल्मानों को वही पढ़ाया जाना चाहिए जिससे वे पहले ही परीचित हैं और जिसे वे आदर और महत्व देते हैं उन्हें अंजाने विशयों की शिक्षा ना दी जाए इन अफसरों की राए में केवल तभी अंग्रेज देशी जनता का दिल जीत सकते हैं केवल तभी अजनभी शासक अपनी प्रजा से आदर की उम्मीद कर सकते हैं इसी प्रिष्ट के नीचे एक बॉक्स और उसमें एक शब्द है उसका अर्थ बताया गया है शब्द है मदर्सा मदर्सा का अर्थ है सीखने के स्थान को अरबी भाषा में मदर्सा कहा जाता है यह किसी भी तरह का स्कूल या कॉलेज या कोई और संस्थान हो सकता है प्रिष्ट संख्या 83 इस बात को ध्यान में रखते हुए 1781 में अरबी, फार्सी, इसलामिक कानून के अध्यायन को बढ़ावा देने के लिए कलकत्ता में एक मदर्सा खोला गया 1791 में बनारस में हिंदू कॉलेज की स्थापना की गई ताकि वहां प्राची इन संस्कृत ग्रंथों की शिक्षा दी जा सके और देश का शासन चलाने में मदद मिले परंतु कम्पनी के सभी अफसर इन विचारों से सहमत नहीं थे इन में से बहुत सारे प्राच्चे वादियों के कटू आलोचक भी थे इसी प्रिष्ट पर चित्र संख्या तीन पर एक नज़र डालते हैं और इसके बारे में वर्नन है वारेन हैंस्टिग्स का स्मारक रिसर्च वेस्ट माउकोट अठारा सो तीस अब कलकत्ता स्थित विक्टोरिया मेमोरियल में इस तस्वीर से पता चलता है कि भारत में ब्रिटिश सत्ता के बारे में प्राच्चे वादी किस तरह सोचते थे इस चित्र में आप देख सकते हैं कि सबसे उपर हैंस्टिग्स की भव्विप्रतिमा है जो प्राच्चे वादियों के भारी समर्थक थे इसके एक तरफ पंडित और दूसरी तरफ नीचे बैठा हुआ मुन्शी दिखाई दे रहा है हैंस्टिगस तथा अन्य प्राच्चेवादी भारतिय विद्वानों से विभिन्न भारतिय भाषाएं सीखना चाहते थे जिन्हें वह कई बार केवल बोलियां समझते और वर्नाकुलर का नाम देते थे वे स्थानिय रिती रिवादों और कानूनों के बारे में जानना चाहते थे और प्राचीन गरंथों के अनुआद और व्याख्या में मदद चाहते थे हैंस्टिग्स ने पहल करके कलकर्टा मदर से की स्थापना की और उनका विश्वास था कि यहां के प्राचीन रिती रिवाज और यहां की ज्यान संपदा ही भारत में ब्रिटिश शासन के आधार होने चाहिए पाठ में चलने से पहले यहां इसी प्रिश्ट पर नीचे एक बॉक्स और बॉक्स में कुछ शब्द दिये गए हैं उनकी व्याख्या की गई है पहला शब्द है प्राचेवादी यानि एशिया की भाषा और संस्कृति का गहन ग्यान रखने वाले लोग मुन्शी ऐसा व्यक्ति जो फारसी पढ़ना लिखना और पढ़ाना जानता हो वरनाकुलर यह शब्द आमतोर पर मानक भाषा से अलग किसी स्थानिय भाषा या बोली के लिए इस्तिमाल किया जाता है भारत जैसे आपनीवेशिक देशों में अंग्रेज रोजमर्रा इस्तिमाल की स्थानिय भाषाओं और सामराज्य वादी शासक की भाषा अंग्रेजी के बीच फर्क को चिन्हित करने के लिए इस शब्द का इस्तिमाल करते थे अब आईए सुनते हैं पाठ पूरव की जगन्य गलतियां उन्निस्वी सदी की शुरुआत से ही बहुत सारे अंग्रेज अपसर शिक्षा के प्राच्चेवादी द्रिष्टिकोंड की आलोचना करने लगे थे उनका कहना था कि पूरवी समाजों का ग्यान तूटियों से भरा हुआ और अवय ग्यानिक है उनके मताबिक पूरवी साहित्य अगंभीर और सतही था इसलिए उन्हों ने दलील दी कि अंग्रेजों को अरबी और संस्क्रित भाषा वसाहित्य के अध्यायन को बढ़ावा देने पर इतना खर्चा नहीं करना चाहिए प्राच्चे वादियों पर हमला करने वालों में जेम्स मिल प्रमुक थे उनका विश्वास था कि अंग्रेजों को देशी जनता को खुश करने और उनका दिल जीतने के लिए जनता की इच्छा के हिसाब से या उनकी भावनाओं को ध्यान में रखते हुए शिक्षा नहीं देनी चाहिए उनकी राय में शिक्षा के जरिये उप्योगी और व्यावहारिक चीजों का ज्यान दिया जाना चाहिए इसलिए भारतियों को पूर्वी समाजों के काब्वे और धार्मिक साहित्य की बजाए ये पढ़ाया जाना चाहिए कि पश्चिम ने किस तरह की वैज्यानिक और तक्नीकी सफलताएं हासिल कर ली है 1830 के दशक तक प्राच्चे वादियों का विरोध और तीखा हो गया था थॉमस वेबिंग्टन मैकॉले इन आलोचकों में सबसे मुखर और प्रभावशाली विचारक थे वह भारत को असब्भे देश मानते थे जिसे सब्भेता का पाठ पढ़ाना जरूरी था मैकॉले के अनुसार पूर्वी ज्यान की कोई भी शाखा इंग्लेंड की प्रगती के समकक्ष नहीं थी मैकॉले का कहना था कि एक अच्छे यूरोपिय पुस्तकाले का केवल एक खाना ही भारत और अरब के समूचे देशी साहित्ते के बराबर है उनका तर्क था कि भारत में ब्रिटिश सरकार को प्राच्चेवादी ज्यान पर सरकारी पैसा बरवाद नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे कोई फाइदा होने वाला नहीं है पाठ में जाने से पहले यहां एक चित्र, चित्र संख्या चार और इसमें थॉमस, बैबिंग्टन, मेकॉले और उनके अध्यायन कक्ष को दिखाया गया है अब आएए सुनते हैं पाठ हम बात कर रहे थे मेकॉले की विशे में, आएए आगे उसी पर चर्चा करते हैं गहन उर्जा और आवेश पूर्वक, मेकॉले ने अंग्रेजी भाषा सिखाने की जरूरत पर जोर दिया उनका मानना था कि अंग्रेजी के ज्यान से भारतियों को दुनिया की श्रेश्टतम साहितिक कृतियों को पढ़ने का मौका मिलेगा यहां के लोग पश्चिमी विज्यान तथा दर्शन के ख्षेत्र में हुए विकास से आउगत हो जाएंगे इस प्रकार उनका कहना था कि अंग्रेजी पढ़ाना लोगों को सभ्वे बनाने, उनकी रुचियों, मूलियों और संस्कृति को बदलने का रास्ता हो सकता है मैकॉले के मिनिट्स या विबरण के आधार पर 1835 का अंग्रेजों का शिक्षा अधिनियम पारित किया गया ये फैसला भी लिया गया कि अंग्रेजी को उच्च शिक्षा का माध्यम बनाया जाए और कलकत्ता मदर से तथा बनारस संस्कृत कॉलेज जैसे प्राच्चेवादी संस्थानों को प्रोसाहन न दिया जाए इन संस्थानों को अपने आप ख्षरन का शिकार होते जा रहे अंधकार के मंदिरों की संग्या दी गई अब स्कूलों के लिए भी अंग्रेजी पाठे पुस्तकें छपने लगी पाठ में जाने से पहले यहाँ एक बॉक्स और बॉक्स का शिर्षक है ग्यानियों की भाषा स्रोत संख्या एक अंग्रेजी पढ़ाने की जरूरत पर जोर देते हुए मैकॉले ने यह कहा था सभी पक्ष इस बात पर सहमत दिखाई देते हैं कि भारत के देशी लोगों द्वारा आम तोर पर बोली जाने वाली बोलियों में ना तो साहितिक जानकारियां होती हैं और ना ही वैग्यानिक इसके अलावा ये बोलियां इतनी दरिद्र और रूखी हैं कि अगर किसी और स्रोथ से उनको सम्रिद्ध ना बनाया जाए तो किसी भी मुल्यवान कृती का उनमें अनुवाध ही नहीं किया जा सकता थॉमस वेबिंग्टन मैकॉले भारतिये शिक्षा के विशय में दो फरवरी 1835 के मिनिट्स आए अब सुनते हैं मिनिट्स के विशय में चर्चा द्यावसाई के लिए शिक्षा 1854 में East India Company के London स्थित Court of Directors ने भारतिये गवर्णर जनरल को शिक्षा के विशय में एक नोट भेजा कमपनी के नियंत्रक मंडल के अध्यक्ष चार्ल्स वुड के नाम से जारी किये गए इस संदेश को वुड का नीती पत्र या वुड्स डिस्पैच के नाम से जाना जाता है इस दस्तावेज में भारत में लागू की जाने वाली शिक्षा नीती की रूप रेखा स्पष्ट करते हुए एक बार फिर दोहराया गया है कि प्राच्यवादी ज्यान के स्थान पर यूरोपिय शिक्षा को अपनाने से कितने व्यावारिक लाभ प्राप्त होंगे इस दस्तावेज में यूरोपिय शिक्षा का एक व्यावारिक लाभ आर्थिक शेत्र में बताया गया था उसके मुताबिक यूरोपिय शिक्षा के माध्यम से भारतियों को व्यापार और वानिज्य के विस्तार में होने वाले लाभों को समझने और देश के संसाधनों के विकास का महत्व समझने में मदद मिलेगी यदि उन्हें यूरोपिय जीवन शेली से आवगत कराया गया तो उनकी रुचियों और आकांकशाओं में भी बदलाव आएगा और बिटिश वस्तूओं की मांग पैदा होगी क्योंकि तब यहां के लोग यूरोप में बनी चीजों को अपनाना और खरीदना शुरू कर दें प्रिष्ट संख्या पचासी पाठ में चलने से पहले एक बॉक्स और बॉक्स का शीर्षक है यूरोपिय ज्यान के पक्ष में एक तर्क स्रोत दो 1854 के वुड के नीती पत्र में प्राच्यवादी ज्यान का विरोध करने वालों की निरनायक विजय का संकेत था जिसने कहा गया था हमें जोर दे कर यह बात कहनी चाहिए कि भारत में हम जिस शिक्षा का प्रसार करना चाहते हैं उस शिक्षा का लक्ष यूरोप की श्रेष्ट तरकलाओं, सेवाओं, दर्शन और साहित यानि यूरोपिय ग्यान का प्रसार करना है अब आएए सुनते हैं पाठ वुड के नीती पत्र में यह तरक भी दिया गया था कि यूरोपिय शिक्षा से भारतियों के नैतिक चरित्र का उत्थान होगा इससे वे ज्यादा सत्तेवादी और इमानदार बन जाएंगे और फलस्वरूप कमपनी के पास भरोसे मंद करमचारियों की कमी नहीं रहेगी काम के प्रती दाइत्व और समर्पन का भाव पैदा कर सकता है और नहीं शासन के लिए आवश्यक निपुनता पैदा कर सकता है 1854 के नीती पत्र के बाद अंग्रेजों ने कई अहम कदम उठाए सरकारी शिक्षा विभागों का गठन किया गया ताकि शिक्षा संबंधी सभी मामलों पर सरकार का नियंतरन स्थापित किया जा सके विश्व विद्यालई शिक्षा की विवस्था विकसित करने के लिए भी कदम उठाए गए 1857 में जब मेरठ और दिल्ली में सिपाही विद्रोह कर रहे थे उसी समय कलकत्ता, मदरास और बंबई विश्व विद्यालईयों की स्थापना की जा रही थी स्कूली शिक्षा प्रणाली में परिवर्तन के प्रयास भी किये गए अब एक बॉक्स और उस बॉक्स में एक गतिविधी है, आएए सुनते हैं हमें क्या गतिविधी करनी है कलपना कीजिए कि आप 1850 के दशक में जी रहे हैं आपने वुड के नीती पत्र या वुड डिस्पैच के बारे में सुना है इसके बारे में अपनी प्रतीक्रियाएं लिखिए इसी प्रिष्ट संख्या 85 पर एक चित्र और चित्र संख्या है 5 इसमें 19 सदी में बंबई विश्विध्यालय का चित्र दिया गया है प्रिष्ट संख्या 86 प्रिष्ट संख्या 86 में एक बॉक्स है सबसे पहले नैतिक शिक्षा की मांग। और इसी बॉक्स में चितर संख्या छे है, जिसका वर्णन इस प्रकार से है, स्कॉटलेंड के इसाही प्रचारक विलियम केरी, जिसने सेरामपूर मिशन की स्थापना में मदद की। अब आए सुनते हैं विवरण। उन्डिस्वी सदी में भारत में सक्रिय इसाही प्रचारकों ने द्यावसाइक शिक्षा के पक्ष में दिये जा रहे तरकों का विरोध किया। प्रचारकों का मानना था कि शिक्षा का उद्देश्य लोगों के नैतिक चरित्र में सुधार लाना होता है। और नैतिकता केवल ईसाई शिक्षा के जरिये ही संभाव है। 1813 तक East India Company भारत में प्रचारक गतिविधियों के विरुद्ध थी। Company को भय था कि प्रचारकों की गतिविधियों की वजह से स्थानिय जनता के बीच असंतोष पैदा होगा और लोग भारत में अंग्रेजों की उपस्थिती को शक की नजर से देखने लगेंगे। ब्रिटिश नियंतरण वाले भूग शेत्रों में अपनी संस्थाएं ना खोल पाने की वजह से प्रचारकों ने अंततह सेरामपूर में अपना मिशन खोला। यह इलाका डैनिश इस्ट इंडिया कंपनी के नियंतरण में आता था। वर्ष 1800 में एक च्छापा खाना लगाया गया और 1818 में एक कॉलेज खोला गया। 19. सदी के दोरान पूरे भारत में प्रचारक स्कूल खोले गये। परंतु 1857 के बाद भारत की बिटिश सरकार प्रचारक शिक्षा को प्रत्यक्ष सहायता देने में आनाकानी करने लगी थी। सरकार को लगता था कि स्थानिय रीती रिवाजों, व्यवहारों, मुल्य मानेताओं और धार्विक विचारों से किसी भी तरह की छेड़-छाड देशी लोगों को भड़का सकती है। इसी प्रिष्ट पर नीचे एक चित्र, चित्र संख्या साथ, और इस चित्र में कलकत्ता के पास हुगली नदी के तट पर स्थित सेरामपूर कॉलेज का चित्र दिखाया गया है। स्थानिय पाठशालाओं का क्या हुआ? क्या आपको कुछ अंदाजा है कि अंग्रेजों से पहले यहां बच्चों को किस तरह पढ़ाया जाता था? क्या आपने कभी सोचा है कि उस समय बच्चे स्कूल जाते भी थे या नहीं? और अगर स्कूल थे तो ब्रिटिश शासन के तहत उनका क्या हुआ? पाठ में आगे चलने से पहले इसी फ्रिष्ट पर एक चितर, चितर संख्या आठ और इस चितर में एक ग्रामीन पाठशाला का चितर दिखाया गया है इसके बारे में लिखा हुआ है यह ठांसवां सॉल्विन नामक डच पेंटर दौरा बनाया गया चितर है फ्रांसवां अठारवी सदी के आखिर में भारत आये थे अपने चित्रों में उन्होंने लोगों के दैनिक जीवन को दर्शाने का प्रयास किया है अब आएए सुनते हैं पार्ट विलियम एडम की रिपोर्ट 1830 के दशक में स्कॉट लेंड से आये इसाई प्रचारक विलियम एडम ने बंगाल और बिहार के जिलों का दौरा किया कंपनी ने उन्हें देशी स्कूलों में शिक्षा की प्रगती पर रिपोर्ट तयार करने का जिम्मा सौपा था एडम ने जो रिपोर्ट तयार की वह दिल्चस्प थी एडम ने पाया कि बंगाल और बिहार में एक लाख से ज्यादा पाठशालाएं हैं ये बहुत छोटे छोटे केंद्र थे जिनमें आमतोर पर बीस से ज्यादा विद्ध्यार्थी नहीं होते थे फिर भी इन पाठशालाओं में पढ़ने वाले बच्चों की कुल संख्या काफी बड़ी यानि लगभग बीस लाख से भी ज्यादा थी ये पाठशालाएं संपन लोगों या स्थानिय समुदाय द्वारा चलाई जा रही थी ये पाठशालाएं स्वयम गुरु द्वारा ही प्रारंभ की गई थी शिक्षा का तरीका काफी लचीला था आज आप जिन चीजों की स्कूलों से उम्मीद करते हैं उनमें से कुछ चीजें उस समय की पाठशालाओं में भी मौजूद थी बच्चों की फीस निश्चित नहीं थी छपी हुई किताबे नहीं होती थी पाठशाला की इमारत अलग से नहीं बनाई जाती थी बैंच और कुरसिया नहीं होती थी ब्लैक बोर्ड नहीं होते थी अलग से कक्षाएं लेने, बच्चों की हाजिरी लेने का कोई इंतिजाम नहीं होता था सालाना इंतिहान और नियमित समय सारिनी या रूटीन जैसी कोई विवस्था नहीं थी कुछ पाठशालाएं बरगद की छाया में ही चलती थी तो कई गाउं की किसी दुकान या मंदिर के किसी कोने में या गुरू के घर पर ही बच्चों को पढ़ाया जाता था बच्चों की फीस उनके माबाप की आमदनी से तय होती थी अमीरों को ज्यादा और गरीबों को कम फीस देनी पड़ती थी शिक्षा मौखी खोती थी और क्या पढ़ाना है? यह विद्यार्थियों की जरूरतों को देखते हुए गुरू ही तय करते थे विद्यार्थियों को अलग कक्षाओं में नहीं बिठाया जाता था सभी एक जगह, एक साथ बैठते थे अलग-अलग स्थर के विद्यार्थियों के साथ गुरू अलग से बात कर लेते थे एडम ने पाया कि यह लचीली प्रणाली स्थानिय आवश्चक्ताओं के लिए काफी अनुकूल है उधारण के लिए फसलों की कटाई के समय कक्षाओं बंद हो जाती थी क्योंकि उस समय गाओं के बच्चे प्रायह खेतों में काम करने चले जाते थे कटाई और अनाज निकल जाने के बाद पार्शाला दुबारा शुरू हो जाती थी इसका परिणाम यह था कि साधरण काश्टकारों के बच्चे भी पढ़ाई कर सकते थे प्रिष्ठ संख्या 88 आएए सुनते हैं पाठ नई दिन चर्या नए नियम 19. सदी के मध्य तक कंपनी का ध्यान मुख्य रूप से उच्च शिक्षा पर था इसी लिए कंपनी ने स्थानिय पाठशालाओं में काम काज में कभी ज्यादा दखल नहीं दिया 1854 के बाद कंपनी ने देशी शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने का फैसला गिया कंपनी का मानना था कि इसके लिए मौझूदा व्यवस्था के भीतर ही बदलाव किये जा सकते हैं कंपनी एक नई दिंचरिया, नए नियमों और नियमित निरिक्षणों के जरिये पाठशालाओं को और व्यवस्थित करना चाहती थी सवाल है कि इसके लिए क्या किया जा सकता था? कंपनी ने क्या कदम उठाए? सबसे पहले तो कंपनी ने बहुत सारे पंडितों को सरकारी नौकरी पर रख लिया इनमें से प्रतेक पंडित को चार-पाँच स्कूलों की देख-रेख का जिम्मा स्वापा जाता था पंडितों का काम, पाठशालाओं का दवरा करना और वहाँ अध्यापन की स्थितियों में सुधार लाना था प्रतेक गुरु को निर्देश दिया गया कि वे समय समय पर अपने स्कूल के बारे में रिपोर्ट भेजें और कक्षाओं को नियमित समय सारीणी के अनुसार पढ़ाएं अब अध्यापन पाठे पुस्तकों पर आधारित होगा और विद्यार्थियों की प्रगती को मापने के लिए वार्षिक परिक्षाओं की रूप रेखा तयार की जाने लगी विद्यार्थियों से कहा गया कि वे नियमित रूप से शुल्क दें, नियमित रूप से कक्षा में आएं, तै सीट पर बैठें, और अनुशासन के नियमों का पालन करें नए नियमों पर चलने वाली पाथशालाओं को सरकारी अनुदान मिलने लगे जो पात्षालाएं नई विवस्था के भीतर काम करने को तैयार नहीं थी, उन्हें कोई सरकारी सहायता नहीं दी जाती थी जिन गुरुओं ने सरकारी निर्देशों का पालन करने की बजाए अपनी स्वतंत्रता बनाए रखी, वे सरकारी सहायता प्राप्त और नियमों से चलने वाली पात्षालाओं के सामने कमजोर पढ़ने लगे इन नए नियमों और दिन्चरिया का एक और भी नतीजा हुआ नई व्यवस्था के अनुशासन की मांग थी कि बच्चे नियमित रूप से स्कूल आएं अब कटाई के मौसम में भी बच्चों का स्कूल में आना जरूरी था जबकि उस समय गरीब घरों के बच्चे खेतों में काम करने जाया करते थे अगर कोई बच्चा स्कूल नहीं आपाता था तो उसे अनुशासन ही निता माना जाता था यानि बच्चा पढ़ना लिखना ही नहीं चाहता इसी प्रिष्ट पर दो बॉक्स और सबसे पहला बॉक्स उसमें कुछ गतिविधियां दी गई है गतिविधि संख्या एक कल्पना कीजिए कि आप 1850 के दशक में एक गरीब परिवार में पैदा हुए हैं अब बताएं कि सरकार द्वारा नियंत्रित पाठशालाओं पर आपकी क्या राय होगी दूसरी गतिविधि क्या आपको मालूम है कि प्राथमिक स्कूलों में दाखिला लेने वाले बच्चों में से लगभग 50 प्रतिशत बच्चे 13-14 साल की उमर तक पहुँचते पहुँचते स्कूल छोड़ चुके होते हैं क्या आप बता सकते हैं कि इस स्थीती के कारण क्या है एक बॉक्स और इसी प्रिष्ट पर और ये चित्र संख्या नौ है जिसमें अरुविंदो घोष का चित्र दिया गया है आएए सुनते हैं औरुविंदो घोष के बारे में औरुविंदो घोष ने 15 जन्वरी 1908 को बॉमबे यानि आज के मुंबई में अपने एक संभाशन में राष्ट्रिय शिक्षा पर बोलते हुए कहा कि इसका लक्ष छात्रों में राष्ट्रियता का भाव जागरित करना है इसके लिए अपने पूर्वजों के साहसिक कारियों पर गहराई से चिंतन करना आवश्यक होगा शिक्षा को मात्रि भाशा में होना चाहिए ताकि यह अधिक से अधिक लोगों तक पहुँच सके और विंदो ने इस बात पर भी बल दिया कि यद्देपी छात्रों को अपने मूल के साथ जुड़े रहना चाहिए फिर भी उनको आधुनिक वैज्यानिक अविश्कारों तथा लोकप्रिय शासन व्यवस्था के संदर्व में पश्चिमी देशों के अनुभों का भी भरपूर लाव उठाना चाहिए इसके अतिरिक्त छात्रों को कोई हस्त कला भी सीखनी चाहिए ताकि वे स्कूल छोड़ने पर यथा संभव रोजगार पा सकें और आएए अब सुनते हैं पाठ राष्ट्रिय शिक्षा की कारे सूजी केवल अंग्रेज अपसर ही भारत में शिक्षा के बारे में नहीं सोच रहे थे 19-वी सदी की शुरुआत से ही भारत के विभिन भागों के बहुत सारे विचारक शिक्षा के व्यापक प्रसार की जरूरत पर जोर देने लगे थे योरोप में आ रहे बदलाओं से प्रभावित कुछ भारतियों का मानना था कि पश्चिमी शिक्षा भारत का आधूनी की करण कर सकती है उन्हों ने अंग्रेजों से आहवान किया कि वे नए स्कूल, कॉलेज और विश्चो विद्याले खोलें तथा शिक्षा पर ज्यादा पैसा खर्च करें इस दिशा में हुए कुछ प्रयासों के बारे में आप अध्याय नौ में पढ़ेंगे परंतु बहुत सारे भारतिये पश्चिमी शिक्षा के विरुद्ध थे महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर इसी तरह के लोगों में से थे आएए देखते हैं उनका क्या कहना था सबसे पहले महात्मा गांधी का कथन अंग्रेजी शिक्षा ने हमें गुलाम बना दिया है महात्मा गांधी का कहना था कि आउपनी वेशिक शिक्षा ने भारतियों के मस्तिश्क में हीनता का बोध पैदा कर दिया है इसके प्रभाव में आकर यहां के लोग पश्चिमी सब्भ्यता को स्रेष्ठ तर मानने लगे हैं और अपनी संस्कृती के प्रती उनका गौरव भाव नश्ट हो गया है महात्मा गांधी ने कहा कि इस शिक्षा में विश भरा है यह पापपूर्ण है इसने भारतियों को दास बना दिया है इसने लोगों पर प्रभाव डाला है उनके मुताविक पश्चिम से अभिभूत पश्चिम से आने वाली हर जीज की प्रशंसा करने वाले इन संस्थानों में पढ़ने वाले भारतिये ब्रिटिश शासन को पसंद करने लगे थे महत्मा गांधी एक ऐसी शिक्षा के पक्षधर थे जो भारतियों के भीतर ततिष्ठा और स्वाभिमान का भाव पुनर जीवित करे राष्ट्रिय आंदोलन के दोरान उन्होंने विद्यार्थियों से आहवान किया कि वे शिक्षा संस्थानों को छोड़ दें और अंग्रेजों को बताएं कि अब वे गुलाम बने रहने के लिए तैयार नहीं है महत्मा गांधी की द्रिड मान्यता थी कि शिक्षा केवल भारतिय भाषाओं में ही दी जानी चाहिए उनके मुताबिक अंग्रेजी में दी जा रही शिक्षा भारतियों को अपाहीज बना देती है उसने उन्हें अपने सामाजिक परिवेश से काट दिया है और उन्हें अपनी ही भूमी पर अजनवी बना दिया है उनकी राय में विदेशी भाषा बोलने वाले स्थानिय संस्कृती से घ्रिणा करने वाले अंग्रेजी शिक्षित भारतिये अपनी जनता से जुड़ने के तौर तरीके भूल चुके थे महात्मा गांधी का कहना था कि पश्चिवी शिक्षा मौखिक ग्यान की बजाए केवल पढ़ने और लिखने पर केंद्रित है उसमें पाठे पुस्तकों पर तो जोर दिया जाता है लेकिन जीवन अनुभवों और व्यावारिक ग्यान की उपेक्षा की जाती है गांधी का तर्क था कि शिक्षा से व्यक्ति का दिमाग और आत्मा विक्रसित होनी चाहिए उनकी राय में केवल साक्षर्ता यानि पढ़ने लिखने की क्षमता पालेना ही शिक्षा नहीं होती इसके लिए तो लोगों को हाथ से काम करना पड़ता है हुनर सीखने पड़ते हैं और यह जानना पड़ता है कि विभिन्न चीजें किस तरह काम करती हैं इससे उनका मस्तिश्क और समझने की क्षमता दोनों विक्रसित होंगे इसी प्रिष्ट नवासी पर एक चित्र, चित्र संख्या 10 और इस चित्र में महात्मा गांधी और कस्तूर्वा गांधी शांती निकेतन में रविंद्रनाथ टैगोर और लड़कियों की एक टोली में एक साथ बैठे वे हैं प्रिष्ट संख्या 90 सबसे पहले एक बॉक्स, बॉक्स का शीर्षक है साख्षरता ही शिक्षा नहीं है स्रोत संख्या 3 महात्मा गांधी ने लिखा था शिक्षा से मेरा मतलब इस बात से है कि बालक और मनुष्य के देह, मस्तिश्क और भावना के स्रेष्ट तक्त्वों को सामने लाया जाए साख्षरता न तो शिक्षा का अंत है और नहीं उसकी शुरुवात यह तो केवल एक साधन है, जिसके जरिये पुरुशों और महिलाओं को शिक्षा दिया सकती है साख्षरता अपने आप में शिक्षा नहीं होती लिहाजा मैं बच्चों को शिक्षित करते हुए सबसे पहले उन्हें कोई उपयोगी हस्त कौशल सिखाऊंगा और उन्हें शुरू से ही कुछ रचने पैदा करने के लिए तैयार करूँगा मेरा मानना है कि दिमाग और आत्मा का सर्वच्च विकास इस तरह की शिक्षा में ही संभव है प्रतेक हस्त कौशल आज की तरह केवल यांतरिक धंग से ही नहीं बलकि वैज्यानिक धंग से पढ़ाया जाना चाहिए यानि बच्चे को प्रतेक प्रक्रिया के क्यों और किस लिए का पता होना चाहिए और अब सुनते हैं पाठ जैसे जैसे राष्ट्रिय भावना का प्रसार हुआ कई दूसरे विचारक भी एक ऐसी राष्ट्रिय शिक्षा प्रणाली के बारे में सोचने लगे जो अंग्रेजों द्वारा स्थापित की गई व्यवस्था से आमूल तौर पर भिन्न हो तैगोर का शांती निकेतन इसके विवरण में जाने से पहले चित्र संख्या 11 पर एक नजर डालते हैं और ये शांती निकेतन में एक कक्षा चल रही है उसका चित्र है ये 1930 के दशक में लिया गया चित्र है आसपास का महौल देखिए चारों तरफ पेड और खुली जगा है अब पाठ टैगोर का शांती निकेतन आप में से बहुत सारे दोस्तों ने शांती निकेतन के बारे में सुना होगा क्या आप जानते हैं कि इसकी स्थापना किसने और क्यों की थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने यह संस्था 1901 में शुरू की थी टैगोर जब बच्चे थे तो स्कूल जाने से बहुत चिरते थे वहाँ उनका दम घुर्ता था उन्हें स्कूल का महौल दमनकारी लगता था टैगोर को ऐसा लगता था मानो स्कूल कोई जेल हो क्योंकि वहाँ बच्चे मन चाहा कभी नहीं कर पाते थे जब दूसरे बच्चे शिक्षक को सुन रहे होते थे टैगोर का दिमाग कहीं और भटक रहा होता था कलकत्ता के अपने स्कूल जीवन के अनुभवों ने शिक्षा के बारे में टैगोर के विचारों को काफी प्रभावित किया जब वे बड़े हुए तो उन्होंने एक ऐसा स्कूल खोलने के बारे में सोचा जहां बच्चे खुश रह सके जहां वे मुक्त और रचनाशील हो जहां वे अपने विचारों और आकांक्षाओं को समझ सके प्रिष्ट संख्या 91 तैगोर को लगता था कि बच्चपन का समय अपने आप सीखने का समय होना चाहिए वह सोचते थे कि बच्चों को अंग्रेजों द्वारा स्थापित की गई शिक्षा ब्यवस्था के कड़े और बंधनकारी अनुशासन से मुक्त होना चाहिए शिक्षक कलपनाशील हों, बच्चों को समझते हों और उनके अंदर उत्सुखता जानने की चाह विक्सित करने में मदद दें तैगोर के मुताबिक वर्तमान स्कूल बच्चे की रचनाशीलता चकित होने के उनके सवभाविक गुण को मार देते हैं तैगोर का मानना था कि स्रिजनात्मक शिक्षा को केवल प्राकृतिक परिवेश में ही प्रोसाहित किया जा सकता है इसलिए उन्होंने कलकत्ता से 100 किलोमीटर दूर एक ग्रामीड परिवेश में अपना स्कूल खोलने का फैसला किया उन्हें यह जगह निर्मल शांती से भरी दिखाई दी जिसे बाद में शांती निकेतन कहा गया यहां प्रकृति के साथ जीते हुए बच्चे अपनी स्वाभाविक स्रिजनात्मक मेधा को और भी अधिक विकसित कर सकते थे बहुत सारे मामलों में टैगोर और महात्मा गांधी शिक्षा के बारे में कमोबेश एक जैसी राय रखते थे लेकिन दोनों के बीच फर्क भी थे गांधी जी पश्चिमी सभ्यता और मशीनों वा प्राउध्योगी की उपासना के कट्टर आलोचक थे जबकि टैगोर आधुनिक पश्चिमी सभ्यता और भारतिय परंपरा के श्रेष्ठ तत्वों का सम्मिश्रण चाहते थे उन्होंने शांतिनी के तन में कला, संगीत और नृत्य के साथ साथ विज्ञान और प्राउध्योगी की की शिक्षा पर भी जोर दिया इस प्रकार बहुत सारे लोग इस बारे में सोचने लगे थे कि एक राष्ट्रिय शिक्षा प्रणाली की रूप रेखा क्या होनी चाहिए कुछ लोग अंग्रेजों द्वारा स्थापित की गई व्यवस्था में परिवर्तन चाहते थे उनका मानना था कि इसी व्यवस्था को इस प्रकार फैलाया जाए कि उसमें ज्यादा से ज्यादा लोगों को पढ़ने के मौके मिलें इसके विपरीत बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जो एक वईकल्पिक व्यवस्था चाहते थे ताकि लोगों को सच्चे अर्थों में राष्ट्रिय संस्कृती की शिक्षा दिया सके काउन तै करे कि सच्चे अर्थों में राष्ट्रिय क्या होता है इस राश्ट्रिय शिक्षा की बहस स्वत्मत्रता के बाद भी जारी रही इसी प्रिष्ट 91 पर एक चित्र और ये चित्र संख्या 12 है इसमें कोयमबटूर के एक प्रचारक स्कूल में खेल रहे बच्चे ये 20. सदी के प्रारंभका चित्र है 19. सदी के मध्ये तक इसाई प्रचारक और भारतिय सुधारवादी संगठन लड़कियों के लिए स्कूल खोलने लगे थे प्रिष्ट संख्या 12 एक बॉक्स और बॉक्स का शिर्षक अन्यत्र सब भे करने के लिए शिक्षा 1870 में शिक्षा अधिनियम लागू होने तक आमतौर पर पूरी आबादी के लिए व्यापक शिक्षा व्यवस्था नहीं थी बाल मजदूरी बहुत बड़े पैमाने पर थी इसी दिए गरीब अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज पाते थे परिवार चलाने के लिए उनकी आए महत्वपूर थी स्कूल भी बहुत कम थे ज्यादतर स्कूल चर्चिया रईसों द्वारा स्थापित किये गए थे शिक्षा अधिनियम लागू होने के बाद सरकार ने नए नए स्कूल खोलने शुरू किये और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया तॉमस और्नॉल्ड उस दौर के सबसे महत्वपूर शेक्षणिक विचारकों में से एक थे वह रगभी नामक प्राइविट स्कूल के मुख्य अध्यापक थे माध्यमिक स्कूल की पाठे चर्या में 2000 साल पुरानी ग्रीक और रोमन शास्त्रिये कृतियों के विस्तरित अध्यायन की हिमायत करते हुए उन्हों ने कहा था मुझे ऐसा प्रतीत हुआ कि हमारे अंग्रेजी स्कूलों में जो अध्यायन क्रम अपनाया जाता है उसकी सबसे अच्छी बात यह है कि वह हमारे दिमाग को लगातार अतीत के बारे में सोचने के लिए प्रित करता है हर रोज हम भाशाओं, इतिहास और कुछ साल पहले या हजारों साल पहले के विचारों को पढ़ते रहते हैं और नॉल्ड का मानना था कि शास्त्रिय कृतियों के अध्यायन से दिमाग अनुशासित होता है वास्तों में उस काल के ज्यादतर शिक्षा विदों की मान्यता थी कि इस तरह का अनुशासन बहुत जरूरी है क्योंकि बच्चे स्वाभाविक रूप से असभ्य होते हैं और उन्हें नियंत्रित करना आवर्शक है सभ्य वैस्क के रूप में विक्सित होने के लिए उन्हें मालूम होना चाहिए कि समाज में सही और घलत क्या है और उचित और अनुचित आचरण क्या होता है शिक्षा खास तौर से बच्चों के दिमाग को अनुशासित करने वाली शिक्षा होनी चाहिए और उसका मकसद उन्हें इसी मार्ग पर आगे ले जाना था क्या आप बता सकते हैं कि इस तरह के विचारों ने इंग्लेंड में गरीबों तथा उपनिमेशों में देशी जनता की शिक्षा से संबंधित सोच को किस तरह प्रभावित किया होगा प्रिष्ट संख्या बानवे में ही इस समय हमारे लिए करने के लिए कुछ काम और आईए सबसे पहले एक बॉक्स में शिर्षक दिया हुआ है शिर्षक है आईए कल्पना करें कल्पना कीजिए कि अंग्रेजी शिक्षा पर महात्मा गांधी और मेकॉले के बीच चर्चा चल रही है आप ध्यान से चर्चा सुन रहे हैं आप एक पन्ने में लिखें कि दोनों क्या क्या कह रहे हैं फिर से याद करें एक यहां दो स्तंभ दिये गए हैं आपको दोनों स् नीच में जोड़े बनाने हैं आएए सुनते हैं पहला स्तंभ विलियम जोंस रविंद्र नाथ टेगोर टॉमस मेकॉले महत्मा गांधी पाठ शालाएं और अब सुनते हैं दूसरा स्तंभ अंग्रेजी शिक्षा को प्रोटसाहन प्राचीन संस्कृतियों का सम्मान गुरू प्राक्रितिक परिवेश में शिक्षा अंग्रेजी शिक्षा के विरुद्ध प्रिष्ट संख्या तिरानवे इन में से सही या गलत बताएं क जेम्स मिल प्राच्चे वादियों के घोर आलोचक थे ख अठारासो चवण के शिक्षा संबंधी डिस्पैच में इस बात पर जोर दिया गया था कि भारत में उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी होना चाहिए ग, महत्मा गांधी मानते थे कि साक्षर्ता बढ़ाना ही शिक्षा का सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य है ग, रविंदर नाथ टैगोर को लगता था कि बच्चों पर सख्त अनुशासन होना चाहिए आपको बताना है ये चारो बातें सही है या गलत है आईए विचार करें तीन, विलियम जोन्स को भारतिय इतिहास दर्शन और कानून का अध्यायन क्यों जरूरी दिखाई देता था चार, जेम्स मिल और टॉमस मिकॉले ऐसा क्यों स्तोचते थे कि भारत में यूरोपिय शिक्षा अनिवारे है पांच, महत्मा गांधी बच्चों को हस्त कलाएं क्यों सिखाना चाहते थे छे, महत्मा गांधी ऐसा क्यों स्तोचते थे कि अंग्रेजी शिक्षा ने भारतियों को गुलाम बना लिया है आईए करके देखें साथ, अपने घर के बुजर्गों से पता करें कि स्कूल में उन्होंने कौन कौन सी चीज़ें पढ़ी थी आठ, अपने स्कूल या आसपास के किसी अन्य स्कूल के इतिहास का पता लगाएं यहां सात्वा अध्याय समाप्त हुआ अभी आप सुन रहे थे हमारे अतीत भाग तीन ध्वनी पाठे पुस्तक का सात्वा अध्याय शीर्शक्था देशी जनता को सभ्वे बनाना, राष्ट्र को शिक्षित करना वाचन्स्वर अजीत होरो, निर्मान सहयोग शानु मुक्सीम, निर्मान विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुती CIET NCEAT नई दिल्ली भारत झाल